दोस्तों, एज का बढ़ना एक नेचुरल प्रोसेस होता है जिसके साथ साथ हमारी लुक्स भी चेंज होती चली जाती है। लेकिन एंटी एजिंग ट्रीटमेंट हमारे बॉलीवुड एक्टर, सेलिब्रिटीज़ वगैरह लेते हैं, लेकिन अब ये कॉमन हो चुका है, आम लोग भी अब इसको लेना शुरू कर चुके हैं। ख़ास तौर पे IT field के लोग ज़्यादा लेते हैं इसको, क्योंकि भैया वो वैसे तो देखने में टिप टॉप ही लगे रहते हैं, लेकिन अब डर्माटोलॉजिस्ट की एक पूरी स्टडी के अंदर ये पाया गया है कि भैया सबसे ज़्यादा ट्रीटमेंट जो भी एंटी एजिंग के होते हैं वो IT field वाले लेते हैं। वो फिट रहने के लिए थोड़ा जिम वगैरह भी जाना शुरू कर जाते हैं और वहाँ पर स्टेरॉइड का भी सहारा ले लेते हैं, और इसी के साथ साथ वो पिल्स, इंजेक्शन, ट्रॉपिकल क्रीम अपनी एज को मेंटेन रखने के लिए, मतलब अगर एज हो भी रही है आपकी, बढ़ भी रही है, तो एक ग्रेसफुली बढ़े, आप लुक एकदम से ड्रास्टिकली चेंज ना हो जाए। कईयों को आप देखते होंगे कि दो साल पहले कैसा था और बाद में अब कैसा लगने लग गया, तो इतनी तेज़ी के साथ में एजिंग ना हो, इस वजह से वो इस तरीके के ट्रीटमेंट लेने भी लग चुके हैं, जिससे कि उनकी परफॉर्मेंस एनहेंस हो जाती है जिम के अंदर, और इसी के साथ साथ उनकी स्किन क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हो जाती है और स्मार्ट लगते हैं और जवान लंबे टाइम तक दिख जाते हैं। और इसके ऊपर ये लोग तीस से चालीस हज़ार रुपये मंथली खर्च कर देते हैं, क्योंकि देखो इस तरीके के ट्रीटमेंट सस्ते तो होते नहीं। अब जो अच्छी पोस्ट के ऊपर है वो तो इतने पैसे खर्च कर ही देते हैं, लेकिन अब तो कई सारे नॉर्मल सलून जो कि बाल वाल काटते थे, थोड़ा बहुत फेशियल भी कर देते थे, वो भी बोटॉक्स के इंजेक्शन लगा रहे हैं सस्ते में। हालांकि ये डेंजरस है, मतलब बिगड़ सकता है चेहरा, जैसे कि इस एक्ट्रेस को देख सकते हो जो कि काफ़ी ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती थी, लेकिन अब इन्होंने अपना क्या हाल बनवा लिया है इतनी ज़्यादा प्लास्टिक सर्जरी और बोटॉक्स इंजेक्ट करवा के। क्या ज़रूरत थी, तुम पहले ब्यूटीफुल थे, लेकिन भैया जब तक लिमिट में रहोगे तब तक ठीक रहोगे, वरना इस तरीके के डिजास्टर तो होते रहते हैं। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों को थिएटर पे मूवी देखना पसंद होगा, लेकिन उसके अंदर खर्चा हो जाता है आपका काफ़ी ज़्यादा। लेकिन pvr inox ने अब Monthly Pass की सर्विस भी शुरू कर दी है, जो कि एक अलग ही यूनिक चीज़ उन्होंने शुरू करी है। शायद ही ऐसा आपने सुना होगा कि आप बस का पास बनवा सकते हो, ट्रेन का पास बनवा सकते हो महीने भर का, लेकिन अब आप थिएटर का भी पास बनवा सकते हो, वो भी सिर्फ छः सौ निन्यानवे रुपये में। छः सौ निन्यानवे रुपये में आपका पूरे महीने का पास बन जाएगा इनॉक्स थिएटर का, जहाँ पर आप दस मूवीज़ देख सकते हो एक महीने के अंदर अंदर। इसके अंदर पहले क्या होता था कि फूड बेवरेज वगैरह काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होता है थिएटर के अंदर, ये तो खैर अभी भी है, लेकिन अब इन्होंने ये देखते हुए कि क्योंकि अब लोग काफ़ी ज़्यादा कम हो गए हैं थिएटर में आने, तो इन्होंने फोर्टी परसेंट रिड्यूस भी कर दिए हैं अपने खाने पीने के प्राइस भी, और इसी के साथ साथ थिएटर के अंदर इस तरीके की सर्विस भी शुरू कर दी है कि Monthly Pass लो और आते रहो, महीने में दस बार आ जाओ कोई भी फिल्में देखने के लिए। अब यहाँ पर ये कुछ प्रीमियम ऑफर भी दे रहे हैं, हालांकि मुझे नहीं पता ये क्या होता है, लेकिन समझ जाना जो भी जाता है। आई मैक्स की सर्विस दे रहे हैं, गोल्ड, लक्स, डायरेक्टर कट, पता नहीं ये क्या है, तो ये सब भी ऑफर कर रहे हैं इसी पैकेज के अंदर। और ये चाहते हैं कि भैया जो लोगों की अब जो हैबिट चली गई है ना मूवी देखने की, पहले तो होता था कि भैया थिएटर में मूवी देखनी है जो भी आ रही है, लेकिन अब क्या है लोग अपने टैबलेट पे देख लेते हैं, आईपैड पे देख लेते हैं, टीवी पे देख लेते हैं, मोबाइल पे देख लेते हैं, इतनी सारी स्ट्रीमिंग सर्विसेज मौजूद है तो उसी पे देखना अब लग चुके हैं। तो इनकी गई है आदत बिगड़, तो इसकी वजह से इनकी आदत सुधारने के लिए वापस से थिएटर की हैबिट लगाने के लिए इस तरीके का प्लान बनाया कि मंथली पासेस देने शुरू करो, कंज्यूमर बढ़ाओ अपने। दोस्तों आप में से जो भी लोग पेट्स पालते होंगे, चाहे डॉग पालते हो या कैट पालते हो, उनको टिक्स का बड़े अच्छे तरीके से मालूम होगा कि इनको टिक्स लग जाते हैं, यानी कि जिसको हम चीचड़ा भी बोलते हैं, तो वो हम रिमूव कर देते हैं, उसके लिए कुछ ट्रीटमेंट भी करवा लेते हैं, लेकिन ट्रीटमेंट थोड़े टेम्परेरी ही होते हैं, तो इसकी वजह से उनकी हाइजीन रखनी पड़ती है कि उनको ये टिक्स वगैरह ना लगे। लेकिन ये टिक्स गलती से जब हमको लगे और हमको काट लेते हैं तो भैया उससे बुरा कुछ भी नहीं लग सकता इस दुनिया में, मतलब सबसे गंदी फीलिंग वही होगी कि चीचड़ा आपको काट ले। तो मतलब कई लोगों के साथ में शायद ऐसा हुआ भी होगा, लेकिन मैरीलैंड के अंदर जो कि यूएस के अंदर है, वहाँ का एक शख्स टिक्की काटने की वजह से एक डेडली वायरस से ग्रस्त हो गया, जिसको पर्सन वायरस भी कहते हैं। ये हालांकि पर्सन टू पर्सन हो जाता है, ये काफ़ी ज़्यादा रेयर केस होते हैं, मतलब ये ब्लड से होता है, लेकिन टिक्स ने शायद किसी को पहले काटा होगा, उसके बाद में उस बंदे को काट लिया जो कि वापस मैरीलैंड में आया, और इसका कोई भी इलाज नहीं है, ना इसकी वैक्सीनेशन है, ना इसकी कोई मेडिसिन है। इसके बस सिम्टम्स होते हैं बहुत ही नॉर्मल से कि फीवर आ जाता है, हेडेक आ जाता है, वॉमिटिंग आ जाती है, वीकनेस सी फील होने लग जाती है, और उसके बाद में दिमाग में इन्फेक्शन हो जाता है, स्पाइनल कॉर्ड में इन्फेक्शन हो जाता है, बंदा कंफ्यूज हो जाता है और बोल नहीं पाता है, और वो एंड टाइम होता है बेसिकली कि मतलब ये लग गया, अब इसका कोई इलाज नहीं है, और इस तरीके से मौत हो जाती है। तो मैरीलैंड के बंदे की मौत इसी वजह से हुई है कि किसी टिक्स ने उसको काट लिया जिसको पवासन वायरस था, और इसकी वजह से इस बंदे की जान चली गई। दोस्तों नासा ने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है, मतलब इसको अभी कोई नहीं तोड़ सकता, क्योंकि यहाँ पर पार्कर सोलर प्रोब की स्पीड छः लाख पैंतीस हज़ार दो सौ छियासठ किलोमीटर पर आवर की हो चुकी है, और ये फास्टेस्ट स्पीड है किसी भी ह्यूमन मेड ऑब्जेक्ट की। हालांकि इसकी स्पीड अब और बढ़ने वाली है, छः लाख नब्बे हज़ार किलोमीटर पर आवर की स्पीड भी गेन कर लेगा, क्योंकि सन का ग्रेविटेशनल पुल इसको काफ़ी ज़्यादा स्पीड दे रहा है, और ये कोई आर्टिफिशियल प्रपल्शन सिस्टम का भी यूज़ नहीं कर रहा है, ये सारा कमाल सिर्फ सन की ग्रेविटेशनल फोर्स का है। और ये इतनी ज़्यादा स्पीड है कि सिर्फ एक घंटे में पृथ्वी के पंद्रह चक्कर लगा सकता है इस स्पीड से। दोस्तों ऐसा लगता है कि आजकल खुद से ही शादी करना एक कॉमन सी बात हो चुकी है। इंडिया के अंदर भी एक लड़की ने ऐसा किया है, अब यूके के अंदर भी एक लड़की ने ऐसा कर दिया। हालांकि लड़की नहीं, वो बयालीस साल की आंटी हो चुकी है जिसका नाम सहारा है, और इन्होंने अपनी सारी सेविंग जो कि 20 सालों की इन्होंने जुटा कर रखी थी अपनी मैरिज के लिए कि मैं अपनी मैरिज में ये पैसा खर्च करूंगी, जो कि दस हज़ार पाउंड थे, यानी कि होते हैं दस लाख रुपए इंडियन करेंसी में, वो इन्होंने अपनी शादी के अंदर ही लगा दिए, जो कि खुद से ही करी। इनको दरअसल अपना पार्टनर मिला ही नहीं, जिसकी वजह से इन्होंने डिसाइड किया अब जो भी मैंने सेविंग करी है और इसी दिन के लिए करी थी तो आज मैं ख़त्म कर देती हूँ अपने आप से ही शादी करके। और बहुत बड़ा फंक्शन रखा था, बहुत मेहमान भी आए थे, लेकिन दूल्हा नहीं था उसमें, क्योंकि यही दूल्हा था, यही दुल्हन थी और आपस में ही हो गई शादी।